चलिए दोस्तों बात करते हैं इस एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा है इसको सिंप्लीफाई कीजिए और बताइए कि इसका राइट आंसर क्या है। तो इसको हम दो पार्ट में सोल्व करते हैं, पहला पार्ट ये है, दूसरा पार्ट ये। चलिए आइए सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो सात चौक अट्ठाईस दो तीस, यानी थर्टी बाई में आपका कितना आ जाएगा, आपका सेवन आ जाएगा। और ये हो जाएगा आपका माइनस का वन बाई टू अपोन में तीन दूनी छः एक सात, सात बटे में कितना हो जाएगा आपका दो, प्लस में सात और एक आठ, आठ बटे में आपका सात हो जाएगा ये। अब इन दोनों का एलसीएम लेंगे तो एलसीएम 14 आएगा, इसका भी एलसीएम 14 आएगा, तो डायरेक्ट मैं इसको इससे मल्टीप्लाई कर दूँ 60 आएगा और माइनस का सेवन आएगा और अपॉन में ये 14 आ जाएगा। इसको मल्टीप्लाई करूँगा तो मेरे पास में कितना आएगा 49 प्लस का 16 अपॉन में 14 आ जाएगा। इस वाली वैल्यू से वैल्यू कट जाएगा तो इसका मतलब कितना होगा आपका 53 बाय में कितना होगा नौ छः पंद्रह छः पैंसठ, यानी इसकी वैल्यू आई 53 बाय में आपका 65। ये मेरे पास में इसकी वैल्यू आ गई 53 बाय में 65 इसकी वैल्यू आ गई। अब इसको सोल्व करते हैं, इस टाइप के क्वेश्चन को हम लोग हमेशा नीचे सोल्व करते हैं, तो 25 माइनस का एक यानी 24 बटे में 5 हो जाएगा। 24 दूनी 48, 48 और 5 कितना होगा तिरपन, यानी 53, 53, 53 बाय में 24 मेरे पास ही हो जाएगा। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा तीन दूनी छः और पाँच दूनी दस, और 24 में इसमें ऐड करूंगा तो ये मेरे पास हो जाएगा आपका 130, यानी कि इसकी ये 53 मेरा ऊपर चल जाएगा और इसकी जगह पे आ जाएगा 130, ये मेरे पास में इसकी वैल्यू हो जाएगी। तो चलिए ये 53 है, ये 65 है, डिवाइड का निशान है, 53 है और ये आपका 130 है। सॉल्व करेंगे तो 53 बाय में 65 इंटू में 130 अपॉन में कितना हो जाएगा आपका 53, इससे ये कट जाएगा और पैंसठ दूनी मेरे पास कितना होगा आपका 30 होगा, यानी कि ऑप्शन जो सी है वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट है। एक बात और समझ लीजिए, क्योंकि जीडी वाले जो बच्चे होते हैं उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। जैसे ये मेरी वैल्यू आ गई, इसको मैं ऊपर से ऊपर और नीचे से नीचे में डायरेक्ट काट सकता हूँ, इसका आंसर मैं 2 लेके आ सकता हूँ। इसको चाहता तो मैं इसे और शॉर्ट कर देता, बट जो जीडी वाले बच्चे हैं उनको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा।